एक जनरी तो बच्चानली वाक्सिन दी रेजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगी कोविन आप दे रहा ही वाक्सिन ली रेजिस्ट्रेशन करवाई जा सकेगी सो एक जनरी तो बच्चानली हुन रेजिस्ट्रेशन वाक्सिन ली कराई जा सकेगी कोवन आप दे रही ऐ वक्सिरशन हो वेगी अपने स्कूल देशनिम आक्ति काड रही वी बचचे बाक्सिन ले खन dif कर सकंगे 15 तो 18 साल तक दे बचचा नो 3 जनरी तो एवाक्सिन लग सकी की जिसनों लहके एक तरीक तो रिजिस्ट्रेशन प्रक्रियाश शुरू हो जाएगी केंद्री सेथ मंत्रा आले वलो जारी की तियां गईया गाइडलाइन्स ते मुताबिक जड़ा है वैक्सिन लगेगी केषद है कर एक को अधयुटी और अधयुटरा ऐसे घर ड्सकरामा बेंज हैंश की फ्कर अब प्रक्र जड़ की समैज़ का के। कन क respons लख़ीए ज व्याथ ज før भी यह एसकता हुट झाले कमुने हाईटी यूटन्स उ or may not use aadhar so we are allowing that and there are nine documents which are eligible which you can show him any document out of those nine so we are allowing the student identity card also to be one of the 10th document in case of children between 15 to 18 years of age and they will be able to register and and they will be able to register from first of january because the jabs will start from third of january onwards